स्वागत है दोस्तों आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में। तो आप सभी को मालूम है पिछला वीडियो में हम बोले थे कि Test series का Subjective Question का आंसर लाएंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो जो है Test series का क्वेश्चन का है, Subjective Question का है, ठीक है। बहुत लोग इंतजार भी कर रहे थे इस वीडियो के लिए, तो इंतजार समाप्त हो चुका है। जो Test series आप लोग का लिया गया है उस Test series का जो हमारा Subjective Question है, Subjective Question का जो पोर्शन है वो हम लोग क्या करेंगे, वन बाय वन देखेंगे। ऐसा क्योंकि बहुत लोगों के पास नोट्स नहीं है, ठीक है। जो जो न्यू student है ना, उन लोगों के पास नोट्स नहीं है तो वो तैयारी कैसे करेंगे। तो इसीलिए हम जितना क्वेश्चन लाए हैं कम से कम इसको आप लोग रट लीजिए, ठीक है। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। जितना हम यहाँ पे Test series का क्वेश्चन ला रहे हैं ना, इतना आप लोग कर लीजिए भाई। और जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए इतना ही तो करना है आप लोग का, पूरा कवर हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। नाइन्टी परसेंट से प्लस रहेगा आप लोगों को गारंटी है, ठीक है। बस इतना आप लोगों को करना होगा। तो चलते हैं अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग जब पढ़ने लगते हैं तो वीडियो को लाइक ही नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, what is data redundancy. तो आप लोग को मालूम है डेटा रिडंडेंसी हम लोग किसको बोलते हैं, डुप्लीकेशन को बोलते हैं। तो उसी तरह हम लोग को लिख देना क्या होता है डेटा रिडंडेंसी। आप लोग को मालूम है डुप्लीकेशन ऑफ डेटा, इसी को तो हम लोग बोलते हैं डेटा रिडंडेंसी। तो देखिए लिखा हुआ है कि the duplication of data और रिकॉर्ड, हम लोग डेटा भी बोल सकते हैं, रिकॉर्ड भी बोल सकते हैं, ठीक है। In database system is known as क्या होगा, डेटा रिडंडेंसी होगा। इतना करिए, एक नंबर पाइए, ठीक है। ये जब जो ये सब जो क्वेश्चन आप लोग को शॉर्ट में पूछेगा तो आप लोग का कितना आसान क्वेश्चन भी है वो भी देख लीजिए। आप लोगों को क्या पूछा कि डेटा रिडंडेंसी क्या होता है, आप सभी को मालूम है कि ये डुप्लीकेशन ऑफ डेटा होता है। एमसीक्यू क्वेश्चन में बहुत बार हम करवा चुके हैं, है कि नहीं। तो आप लोग को मालूम है, आप लोग का पूरा आंसर भी याद हो गया होगा, ठीक है। तो अभी आप लोग को ये कोशिश करना है कि what why this that, ये सब का जो प्रश्न होता है ना कि कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस तरह हो रहा है, ये सबसे आप लोग अभी बचिए, ठीक है। अभी सिर्फ जो वीडियो आ रहा है, जो क्वेश्चन आ रहा है, सिर्फ आप लोग को रटने वाला क्वेश्चन आ रहा है, आप लोग को याद करने वाला क्वेश्चन आ रहा है, इसमें हम पढ़ा नहीं रहे, समझा नहीं रहे, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा, क्लियर। देखिए आप लोगों को क्वेश्चन ये हो गया, पहला नंबर क्या होता है, डेटा रिडंडेंसी। डेटा रिडंडेंसी क्या होता है, डुप्लीकेशन ऑफ डेटा होता है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। आप लोग को हम रटाएंगे, ये आप लोग को गारंटी है, ठीक है। बट आप लोग अभी हम उतना अच्छा से समझाएंगे नहीं जिस तरह हम चैप्टर में पढ़ा है, ठीक है। क्योंकि अभी आप लोग का सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहे हैं जो आप लोग को डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा। देखिए अगला क्वेश्चन है डिफाइन the data structure. तो देखिए बहुत बार क्वेश्चन आया गया है ये सब, ठीक है। तो डेटा स्ट्रक्चर को डिफाइन करना है तो आप लोग लिखिएगा कैसे, आप लोगों को याद करने का ट्रिक देखिए, the group of different data types. क्या करेंगे आप लोग याद कि the group of different data type store in single unit. इसी तरह आप लोग दो तीन बार बोलिए, ठीक है। The group of different data type store in single unit is known as क्या होगा, डेटा स्ट्रक्चर हो जाएगा। इसी तरह दो तीन बार बोलिएगा तो आप, आप, आपका जो माइंड है ना ऑब्जर्व कर लेगा, ठीक है। इसी तरह बोलिए the group of different data type store in single unit is known as क्या होगा, डेटा स्ट्रक्चर हो जाएगा। आ, मेरे साथ बोलिए क्या होगा कि the group of different data type store in single unit is known as क्या होगा, डेटा स्ट्रक्चर हो जाएगा। कितना सिंपल है, ठीक है। एक नंबर आप लोग को यहाँ पर भी मिल गया, ठीक है।
अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आप लोगों को क्या पूछेगा, व्हाट इज एसक्यूएल। क्या पूछा हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन, व्हाट इज एसक्यूएल। तो आप लोगों को मालूम है एसक्यूएल का पूरा नाम क्या होता है। अपने से आप लोग आंसर अपने से भी आप लोग क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है। आप लोग डिट्टो इसको अगर नहीं भी रट पाते हैं ना, अभी समझ लीजिएगा ना, तो आप लोग अपने से आंसर लिख पाइएगा, ठीक है। तो वो सब कैपेबिलिटी किसके पास होगा, जो शुरू से एक साल से जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं ना, उसके पास ये क्षमता होगा, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा इस बात को भी ध्यान रखिएगा। देखिए क्या होता है SQL, it stand for structure query language. क्या होता है इसका पूरा नाम, इसका पूरा नाम होता है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज, ठीक है। एसक्यूएल इज सिंपल लैंग्वेज, क्या है एसक्यूएल जो है हमारा सिंपल लैंग्वेज होता है, ठीक है। Which is used for accessing, handling and managing the record in database system. क्या करता है ये, एक्सेसिंग करता है, हैंडलिंग करता है, मैनेजिंग करता है, किसको, रिकॉर्ड को, ठीक है, किसमें, डेटाबेस सिस्टम में। इसी में इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एसक्यूएल बोलते हैं, ठीक है। तो एक बात और हम यहाँ पे बता देते हैं कि जो क्वेश्चन आप लोग को Test series वाला था ना, जो जो क्वेश्चन Test series है, जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में दिए हैं, वो सारा यहाँ पे नहीं लाया गया है, ठीक है। बहुत सारा क्वेश्चन छोड़ दिया गया है क्योंकि हम एक बार करवा चुके हैं तो टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हर बार एक ही क्वेश्चन ला करके, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान देंगे, मतलब कि आप लोग का वो जो क्वेश्चन हम दिए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला, उसको भी आप लोग को कर लेना है, ठीक है। क्योंकि तीन दिन आप लोग का गैप है भाई, तीन से चार दिन इतना आप लोग का है ना, ऑब्जेक्टिव तो हो ही चुका है, सिर्फ आप लोगों को क्या करना है, सब्जेक्टिव याद करना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव तो आप लोगों को क्लियर है, है कि नहीं, बिल्कुल। This gate work upon two or more than two input signal and produce only one output signal is known as, क्या होता है, इसको हम लोग बोलते हैं नैंड गेट बोलते हैं। यहाँ पे कहा क्या रहा है कि नैंड गेट जो होता है ना, वो क्या करता है, दो या दो से अधिक क्या कर रहा है, इनपुट कर रहा है, सिग्नल क्या कर रहा है, इनपुट कर रहा है, और आउटपुट जो निकल रहा है, क्या निकल रहा है, जो आउटपुट निकल रहा है वो सिंगल निकल रहा है, एक ही निकल रहा है, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, नैंड गेट बोलते हैं, है कि नहीं। तो एक बार और पढ़ते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है कि this gate work upon two or more than two input signal, क्या कर रहा है, दो या दो से अधिक इनपुट सिग्नल को क्या कर रहा है, इनपुट कर रहा है, सिग्नल को इनपुट कर रहा है, and produce only one output signal, सिर्फ और सिर्फ एक ही क्या निकल रहा है, हमारा आउटपुट एक निकल रहा है, उसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, नैंड गेट बोलते हैं। इतना क्लियर, बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन हम लोग किए हुए हैं, सिर्फ प्राइमरी की को देखे हुए हैं, कैंडिडेट की नहीं देखे हैं, ठीक है। तो आज हम लोग उसको भी देखते हैं। क्या बोल रहा है, define primary key and candidate key. तो क्या होता है, देखिए पहले हम लोग देखते हैं प्राइमरी की को। The set of one or more than one attribute that unique identity, क्या बोल रहा है, ये एक यूनिक आइडेंटिटी होगा। द रिकॉर्ड और टपल इज नॉन एज क्या होगा, प्राइमरी की, ठीक है। तो समझाने और ना समझाने से कोई अब दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। अगर मैं समझाऊंगा तो और टाइम वेस्ट होगा, इसीलिए हम देखिए सीधे याद करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, कैंडिडेट की। तो कैंडिडेट की किसको बोलते हैं, all attribute which is work similar to the primary key, किससे कर रहा है रिलेट, ये हमारा प्राइमरी की से कर रहा है, ठीक है। इज नॉन एज क्या होगा, कैंडिडेट की होगा। तो ये सब कहाँ जाएगा, टेलीग्राम में जाएगा, ठीक है।
अब एक क्वेश्चन देखिए, ये viral qustion है, बहुत कम क्वेश्चन ऐसा करवाए हैं और आप लोग ध्यान देंगे इसमें, ठीक है। बहुत ही आसान है, बट अगर एक बार आप लोग ध्यान नहीं देंगे ना तो ये क्वेश्चन बनेगा ही नहीं, आप लोग छोड़ करके आ जाइएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, डुअल फॉर फॉलोइंग, मतलब कि आप लोग को डुअल नेचर वाला क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हम चैप्टर में पढ़ा है बट ऐसा क्वेश्चन रिविजन नहीं करवाया है, तो एक क्वेश्चन हम यहाँ पे डाल दिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या है, x plus x bar y, ये हमारा क्या है क्वेश्चन है, इसको हम लोग डुअल फॉर्म निकालना है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, x प्लस जीरो जो हमारा दिया हुआ है, क्या हमारा ब्रैकेट में दिया हुआ है, फिर इंटू है ए, ए प्लस बी, फिर हमारा ब्रैकेट में है, तो इसको हम लोग को डुअल नेचर निकालना है। देखिए इससे पहले आप लोगों को कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि डुअल नेचर का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है। देखिए अगर प्लस रहेगा तो हमारा क्या होगा, हमारा मल्टीप्लाई बन जाता है, अगर मल्टीप्लाई रहता है तो हमारा क्या बन जाता है, प्लस बन जाता है। अगर जीरो रहेगा तो वो क्या बनेगा, वन बनेगा, और वन रहेगा तो क्या बनेगा, जीरो बनेगा। तो इसी फॉर्म में अभी को हम क्या करेंगे, आंसर को बनाएंगे। तो देखिए हम लोग को क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस एक्स का बार और वाई दिया हुआ है, तो जहां जहां हमारा क्या है प्लस है वहां हम लोग क्या करेंगे, आप लोग को मालूम है क्या करेंगे, वहां पे मल्टीप्लाई का चिन्ह लगाएंगे। तो देखिए हमारा यहाँ पे क्या हो गया, मल्टीप्लाई का चिन्ह हो गया, यहाँ पे देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, हमारा मल्टीप्लाई का चिन्ह हो गया। उसके बाद हमारा क्या है, उसके बाद हमारा एक्स बार है, उसके बाद हमारा यहाँ पे डॉट है, मतलब यहाँ कुछ नहीं है, मतलब समझ लीजिए डॉट है, ठीक है। तो डॉट रहेगा तो उसका डुअल क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पे प्लस हो गया, मतलब कि आंसर क्या निकल गया, x dot x bar plus y, ये हमारा क्या हो गया, डुअल हो गया, ठीक है। अब इसमें, इसमें देखिए क्या बोल रहा है, ए प्लस जीरो, देखिए जीरो दिया हुआ यहाँ पे आंसर गलत है, जीरो, जीरो रहता है तो हम लोग का क्या होता है, वन होता है, ठीक है, बट यहाँ पे वन लिखना भूल गया है तो वन होगा, ठीक है। और यहाँ प्लस है तो हमारा क्या होगा, आप लोग को मालूम है कि यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, और यहाँ मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे क्या होगा, प्लस होगा। आप लोग को वही करना है भाई, प्लस रहेगा मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई रहेगा प्लस करना है, जीरो रहेगा वन करना है, वन रहेगा जीरो करना है, बस इतना ही करना है भाई। आप लोगों को क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा उतना ही आप लोग छेड़िए और आंसर को लाइए, ठीक है। और एक नंबर आप लोगों को इसमें भी मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। What is network, network क्या होता है ये क्वेश्चन हम करवा चुके हैं, बट एक बार और क्या बोल रहा है कि the collection of two और more than two computer connected to each other और sharing the information is called क्या होता है, नेटवर्क या फिर नेटवर्किंग होता है। मतलब कि दो या दो से अधिक computer क्या करेगा, आपस में कनेक्ट हो करके इंफॉर्मेशन को शेयर करेगा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, नेटवर्क बोलेंगे। या फिर तो चलते अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्या है, ten number, explain the topology. किसको एक्सप्लेन करना भाई, टोपोलॉजी को। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन बहुत आसान है, आंसर भी बहुत आसान है। क्या बोल रहे हैं, the arrangement of computer in ये नेटवर्क is known as क्या होगा, टोपोलॉजी होगा। किसका अरेंजमेंट, ये अरेंजमेंट ऑफ computer इन ये network is known as topology. तो दो लाइन का ही तो आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह number, what is binary search, give example. तो देखिए सिर्फ आप लोग को बाइनरी सर्च के बारे में पूछ रहा है, तो आप लोग ज्यादा अपना दिमाग नहीं लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि what is binary search, सिर्फ आप लोग को बाइनरी सर्च बता रहा है और एक एग्जाम्पल देना है, ठीक है। तो होता क्या है देखिए, the binary search is used for, क्या कर रहा है, सर्च the element.
एलिमेंट को क्या करता है, सर्च करता है, फाइंड द लोकेशन, क्या कर रहा है ये, लोकेशन को भी फाइंड कर रहा है, फाइंड इट्स लोकेशन। देखिए इसका जो मेथड होता है अलग होता है। क्या होता है मेथड कि the method of binary search is search the element when record are arrange in ascending order या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर। इस बाइनरी सर्च अप्लाई द फॉर्मूला, ये जो काम करता है एक फॉर्मूला अप्लाई करके करता है। देखिए कौन सा होता है, ठीक है। क्या होता है कि मिड बराबर mean plus max by two. आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से ये क्वेश्चन को एक बार किए हैं मॉडल सेट में, ठीक है। तो देखिए एग्जांपल आप लोग को हम दे दिए देते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, इंट ए सेवन है, मतलब कि आप लोग को मालूम है क्या बनेगा हम लोग का, हम लोग को मालूम है ना एरे जो होता है इंडेक्स क्या होता है, जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट है, लास्ट हमारा क्या होगा एन माइनस वन तक होगा, मतलब सात है तो हम लोग का क्या होगा छह तक जाएगा, ठीक है, इतना तो मालूम है। अब हम लोग को देखिए, अब हम लोग को यहाँ पे सर्चिंग क्या करना है, सर्चिंग एलिमेंट हम लोग को क्या है थर्टी फाइव, क्या है हम लोग का सर्चिंग एलिमेंट थर्टी फाइव है। गिवन हम लोग को क्या क्या दिया हुआ है, मिन टर्म हम लोग को क्या दिया हुआ है जीरो, मिन क्या दिया हुआ है हम लोग को जीरो। देखिए एक बार यहाँ मीन क्या दिया हुआ है जीरो दिया हुआ है। उसका बाद देखिए मैक्स क्या दिया हुआ है, मैक्स क्या दिया हुआ है सिक्स, हमारा सबसे लास्ट में कहाँ तक जा रहा है सिक्स तक जा रहा है। हम लोग का मैक्स सिक्स दे दिया, तो हम लोग क्या करेंगे फॉर्मूला में अप्लाई करेंगे। फॉर्मूला क्या है, मिड बराबर mean plus max by two. तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, हम लोग पहले मीन लगाएंगे, मीन का जीरो होगा, मैक्स का सिक्स होगा, बाई टू करेंगे। इन दोनों को हम लोग क्या करेंगे सिंप्लीफाई करेंगे, तो हम लोग सिक्स बाई टू हो गया, इसको काटेंगे क्या होगा तीन हो गया, तीन जो निकला हमारा क्या निकला मिड निकला, ठीक है। मतलब ए थ्री वाला जो है ना हम लोग का ए थ्री वाला जो कॉलम है, देखिए ए थ्री वाला क्या बोल रहा है, ए थ्री वाला, देखिए ये ये हमारा क्या निकल गया, हम लोग को मालूम है कि हम लोग को एलिमेंट जो फाइंड करना था वो क्या करना था पैंतीस करना था, और हम लोग को क्या कर दिया, हम लोग पैंतीस को फाइंड कर दिए। देखिए ए थ्री हमारा क्या निकला है, ए थ्री हम लोग को निकला है मिड पॉइंट, मिड पॉइंट हमारा क्या है पैंतीस है, है कि नहीं। तो कितना आसान है। इसी तरह आप लोग क्या करेंगे, याद करेंगे आप लोग जी, मतलब जिस तरह आप लोग याद करना है, रटना है, कुछ भी करना है, बट आप लोग को याद हो जाना चाहिए, ठीक है। Write any two operation of data structure explain. तो आप लोग को यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर के बारे में बताना है, ठीक है। तो डेटा स्ट्रक्चर का तो बहुत सारा ऑपरेशन होता है। देखिए हम यहाँ पे दो क्या किए हैं, यहाँ पे लिए हुए इंसर्शन और डेलीशन, ठीक है। आप लोग इसको बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं, इसीलिए यहीं पे लिए, ठीक है। तो इंसर्शन क्या होता है, इंसर्शन मीन्स इंसर्ट या फिर ऐड, हम लोग क्या बोल सकते हैं, इंसर्ट या फिर ऐड भी बोल सकते हैं। ये new element in data structure, देखिए यहाँ पे डेट लिखा हुआ है, ठीक है। टाइपिंग मिस्टेक मतलब कि हैंड राइटिंग मिस्टेक, डेटा है, डेटा स्ट्रक्चर, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, इंसर्शन बोलते हैं। जो हमारा क्या करता है, एक नया नया एलिमेंट को इंसर्ट करता है, ऐड करता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंसर्शन बोलते हैं। और जो रिमूव करेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डेलीशन बोलते हैं। देखिए डेलीशन मीन्स क्या करेगा, रिमूव या फिर हम लोग डिलीट भी कर सकते हैं the element in data structure, ठीक है। तो समझ में आ गया आप लोग का डेलीशन क्या होता है, इंसर्शन क्या होता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है अगला क्वेश्चन भाई, अगला क्वेश्चन बोल रहा है डिफाइन द फॉलोइंग टर्म। किसको किसको डिफाइन करना है, बहुत बार क्वेश्चन आ गया है, तो आप लोग को आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे भाई, ये सब जो डिफाइन करना है ना आप लोग को लास्ट चैप्टर कम्युनिकेशन नेटवर्किंग से रहेगा, मतलब पांच नंबर में पूछेगा तो ही पूछेगा, मतलब रहेगा तो रहेगा, फिक्स है, ठीक है। और यही क्वेश्चन रहेगा, ये फिक्स नहीं है बट रहेगा इस तरह से आप लोग को डिफाइन करने वाला क्वेश्चन। देखिए क्या हुआ है, सर्वर देना है पहला आप लोग को सर्वर, दूसरा हमारा प्रोटोकॉल, तीसरा क्या देना है इंटरनेट देना है, चौथा हमारा ईमेल को देना है। तो सबको डिफाइन करते हैं एक एक करके, ठीक है। सर्वर क्या होता है, network that provide facility for sharing information. क्या कर रहा है ये, कैसा फैसिलिटी प्रोवाइड करता है भाई, ये शेयर करता है इंफॉर्मेशन को। Software to the network is, is called क्या बोलते हैं, सर्वर बोलते हैं। और जो सर्वर होता है ना वो नोड का कलेक्शन का होता है, it is collection of node. क्या होता है कि नोड का कलेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्वर बोलते हैं। हम जब चैप्टर पढ़ा रहे थे बहुत ही अच्छे तरीके से हम बताए हैं भाई, अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ये गलती आपकी है, ठीक है, आप लोग को अब रटना होगा। देखिए प्रोटोकॉल क्या होता है, the set of rule for communication on the network या फिर इंटरनेट is known as क्या होगा आप लोग को मालूम है, प्रोटोकॉल होता है। ये क्वेश्चन तो अभी जस्ट हम करवाए हैं, किसका समूह बोल रहा है भाई, रूल का, ठीक है, आप लोग को मालूम है, जस्ट करवाए। इंटरनेट क्या होता है देखिए, it stand for interconnecting network. इसका पूरा नाम क्या होता है, इंटरकनेक्टिंग नेटवर्क होता है। बहुत बच्चे जो है ना इंटरनेट को जो नाम समझ लेते हैं, ठीक है, बट इसका पूरा नाम भी होता है, देखिए लिखा हुआ है क्या कि इंटरकनेक्टिंग नेटवर्क। क्या होता है, इंटरकनेक्टिंग नेटवर्क होता है। Internet is a world wide network. क्या होता है, इंटरनेट जो है होता है ना वो वर्ल्ड में काम करता है, वर्ल्ड वाइड नेटवर्क है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डब्ल्यू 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 भी बोलते हैं। Which is taken from first network क्या होता है, आरपानेट। जो हमारा नेटवर्क है, जो हमारा इंटरनेट है ना, वो सबसे फर्स्ट में उसका नाम क्या था, आरपानेट था। एमसीक्यू क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, ईमेल। ईमेल क्या होता है, it's stand for electronic mail. क्या होता है ये, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। Email is a service of transmission of message. क्या करता है ये, ये ट्रांसमिशन करता है किसको, मैसेज को, one system to another system में, एक computer से दूसरे computer में। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ईमेल बोलते हैं। और आज का क्वेश्चन यहीं तक, मतलब कि आज हम लोग का क्या हो गया, Test series, आप लोग का Test series का जो क्वेश्चन है वो पार्ट वन हम लोग का समाप्त हो गया। तीन पार्ट में आप लोग को पूरा कंप्लीट करा देंगे, मतलब Subjective Question तीन पार्ट में आप लोग को पूरा कंप्लीट हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को सभी लोग को एक क्वेश्चन जरूर करके जाना है। तो आप सभी को तो मालूम है कि हम लोग का ऑब्जेक्टिव पोर्शन पूरा कंप्लीट हो चुका है, ऑब्जेक्टिव हम लोग का पूरा तगड़ा है, बट यहाँ पे Subjective Question थोड़ा लो है, तो आप लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा सब्जेक्टिव में ध्यान देंगे। उसके बाद हम लोग का पूरा computer science का जो हमारा 90 प्लस का स्कोर आने वाला है ना, वो 100% आएगा, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। आप मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।